खबर के और उत्तर प्रदीश में बड़ी आतंकी साज़िश का परदाफ फाश हुआ है जियां मेरत SCF ने UP के ही शामली से आतंकी घति वीडियो में शामल एक आरोपी को आरेस्ट किया है आरोपी का नाम कलीम है तीन दिन पहले ही पाकिस्तान की जेल से रिहा होकर कलीम शामली पहुँचा था आरोपी कलीम आतंकी संगठनों ISI के संपर्क में था भारत में हतियार जुटा कर बड़ी आतंकी घतना को अंजाब देने की फिराक में था आरोपी युवक के पास से दो मुबायल फोन बरामत किये हैं अरदू में लेके 5 संदिग्द पेपर्स मिले हैं और अन्य संदिग्द शामान भी यहां से बरामत किया है बताते चले कि इस पूरे मामले में कलीम का भाई तहसीन और सहारन पुनिवासी यूसुफ नाम का यूवक फिलाल फरार चल रहा है ये कलीम को फर्जी आईडी पर मुबायल के से मौया करवाते थे प्लाल फुलिस दोनों आरोपियों की तलाश कर रही है और कलीम से पुछता जारी थे देखे कलीम नाम का एक यूवक है वी रिसेंट्री जो है वो और उसकी फैमिली पाकिस्तान से छूट कर आये थे और उसको जो है इंटेलियंस एजेंसी और स्टीफ जो है काफी टाइम से फॉलो अप कर रहे थे जो जानकारी में प्राप्त ही और स्टीफ दौरा जो है एक जॉइंट आपरेशन में उसके विरुदेख अभ्योग पंजिकरत कराया गया है और कलीम से दो फोन बरामत हुए है जिसमें उसके भाई तैसीम की जो है वो चैट्स हैं कुछ मुबाइल नंबर से जो कलीम के मुबाइल से एक्टिवेट हुए थे लेकिन वो वर्तमान में पाकिस्तान में के आईपी अड्रेस पर अक्टिव है और उनसे जो है चैट्स हो तो इससे जो है यह जानकारी हुए लिए कि वाज जो है शड़ेंतरकारी गत्विधियों में संगलिप था और यहां के जो है फोटोग्राफ्स वगर भी उसमें भेजे हैं कुछ अब्जेक्शनेबल मेटेरियल और यह दो मोबाइल फोन्स फिलाल उससे बरामत हुए है और कलीन उसके भाई तैसीम और एक अन्यवेक्ति जो सहारनपूर का रहने वाला है यूसुफ शमसी जिससे लोग सिंप राप्त करते थे उसके विरुद भी सुसंगा धाराओं में अभियोग पंज़ेक्रित किया गया है तथा विधिक कारवाई की जा रही है तब पुलिस उधिकारी को सुना किस तरह से यहां पर यह पूरा अक्शिन लिया गया है विनोध मिश्जा मेरे साथ ही ज़ादा जनकारी के साथ जो रहे हैं विनोध हमने देखा है उतरप्रदेश में पिछे कुछ दिनों से इस तरह की गति विदियो में सनलिप्त या फिर फिजा को बिगारने की साज़श रचने वाले लोगों पर लगातार कारवाई की जा रही है उतरप्रदेश पुलिस या फिर S.G.F. की तरफ से अब ही क्या कुछ बाते सामने आई है जो शक्स कलीम पकड़ा गया है आखिर उसकी मनशा क्या थी क्या खुला से हुआ है देखिए दो बड़ी बाते हैं एक तो जिस तरीके से पिछले अगर पांच साल की बात करें योगी सरकार की तो इन पांच सालों में 37 से ज़्यादा आतंकी संदिक दातंकी जो है वो ग्रतार किये गए है यूपी की जाट इजन्सियों के दवारा हालिया ग्रतारी जो है कलीम की हुई है शामली का ये रहने वाला बताया जाता है और इसके पास से जो अभी तक मैटेरियल बरामद हुए है उसमें दो मुबाइल फोन है जिस पर कुछ चैटिंग से जो पाकिस्तान में कुछ लोगों से इसने किया है जो सबसे बड़ी बात है जिससे कहा जाता कि ये आतनकी गत्विदी में शामिल था उसमें इसके मुबाइल से कई ऐसे फोटोग्रास रामद हुए है जिसे इसे पाकिस्तान में अपने हैंडलर्स को भेजा है जिसमें खास तोर पर राफेल की तस्वीर है जो अखबारों में चपी हुई है राफे इसे संदित आतकी घेरे में ख़़ा करती है इसलिए इसे उपीएच के अपने गिरफतार किया है कहा यह जाना कि इसे पूस्ताज के बाद पूरी कहानी सामने आपाएगी इसका चो छोटा भाई है पुलिस उसकी भी तलाश कर रही है कि कहीं उसकी भूमिका को लेकर भी कई सारे सवाव हैं इसलिए माना ये जाना कि उतव देश में खाससाथ पर जो पाकिस्तान बैटे हैंखले यही नजर आता है क्या पाकिस्तान वहां से बैठ कर हिंदुस्तान में से स्लीपर सिल्स को प्लांट कर रहा है जनकारी क्लिए विनोध आपका शुक्रिया तो कलीम